आनंदी बेन पटेल मुख्यमंत्री इस्रिबान योगी आदितेनाज जी के इन देश दुनिया से हजारोश शीव भक्त यहां हर रोच बाबा को जल चड़ाने पहुंट रहे हैं और इस बार तो सावन की अवदी बिजरा अधीक है ऐसे में इस बार बाबा के दर्शन के लिए रिकॉर्ड संख्या में स्रद्धालूओं का आना तया है लेकिन इल्जब पे साथ एक और बात तया है अब जे भी बनारस आई तक खुश हो के ही जाई मुझे बहुत ज्यादा चिंता नहीं होती कि इतने सारे लोग आएंगे बनारस में सब कैसे मैनेज होगा काशी के लोग तो मुझे सिखा देते हैं मैं उनको कोई चीज सिखा नहीं सकता हूं अभी G20 के लिए दुनिया भरते इतने सारे लोग बनारस आये थे काशी के लोगों ने उनका इतना भव्य स्वागत किया इतना अच्छा प्रबंद किया कि आज पुरे दुनिया में आपकी और काशी की महावाई हो रही है और इसलिए मुझे पता है काशी के लोग सब सभान लेंगे आप लोगों ने काशी विश्वना धाम और पूरे परिशर को भी इतना भव्य बना दिया है कि जो यहाँ आ रहा है गदगद होकर जा रहा है यह बाबा की इच्छा ही थी कि हम उसे पूरा करने का निमित बन पाए यह हम सभी का सभा क्या है बाई और बैनों आज काशी सही उत्तर प्रदेश को लगभग बारा हजार करोड रुपिय की परियोजनाओं का उपहार मिला है हमने जो काशी की आत्मा को बनाए रखते हुए नूतन कया का संकल पलिया है यह उसका विस्तार है इन में रेल, रोड, पानी, सिख्षा, टूरिजम से जुड़े प्रोजेक्ट है गाटों के पुनर्विकास से जुड़े प्रोजेक्ट है इन विकास कारियों के लिए आप सभी को बहुत बहुत बदहाई साथ्यों कुद्विर पहले ही मेरी प्रधानमत्री आवास योजना और आयुशमान भारत योजना के लाभारतियों से बात्तित हुई पहले की सरकारों से लोगों की सबसे बड़ी सिकायत यह थी कि वो योजनाएं एर कंडिशन कमरों में बैट करके बनाती थी जमीन पर योजनाओं का क्या असर हो रहा है यह तब की सरकारों को पता ही नहीं चलता था लेकिन भाजपा सरकार ने लाभारतियों से बात की समवाद की मुलाकात की एक नहीं परमपरा शुरू की है यानि बेनीफिट भी डारेक और फिड़बेक भी डारेक इसका फाइदा यह हुआ कि हर सरकारी विभाग हर अपसर अपनी जिम्मेदारी निभाने लगे अब किसी के लिए गुणा गणीत का कोई चांसी नहीं बचाएं साथियों जिन दलों ने अतीत में प्रष्ट और नाकाम सरकारे चलाई वे आज लाभार्ति का नाम सुनकर तील मिला जाते हैं आज हादी के इतने साल बाद लोगतंत्र का सही लाब अब सही माइने में सही लोगों तक पहुचा है वरना पहले लोगतंत्र के नाम पर सिर्फ किने चुने लोगों के हित सादे जाते थे गरीब की कोई पूछ नहीं नहीं थी बाजपा सरकार में लाभारती भर्ग आज सच्चे सामाजिक न्याय और सच्चे सेकुलरिजम का उदाहरन बन गया है हम पूरी ताकत लगा रहे हैं कि हर योजना के आखरी लाबारती को खोज कर उस तक पहुच कर उसे योजना का लाभ पहुचाएं जानते हैं इसका सबसे बड़ा लाभ क्या हो रहा है बाई जब सरकार खुदी पहुच रही है तो क्या हो रहा है कमिशन लेने वालों की दुकान बन दलाली खाने वालों की दुकान बन गोटाले करने वालों की दुकान बांद यानि ना कोई भेदभाव और ना ही कोई प्रस्टाचार साथियों बीते नव वर्षों में हमने सिर्फ एक परिवार और एक पीड़ी के लिए सिर्फ योजनाई नहीं बनाई है बल्कि आने वाली पीडियों का भविस्य भी सुदर जाए इसको ध्यान में रख करके काम किया है अब जैसे गरीबों के घर की योजना है अभी तक देश में चार करोड से अधिक परिवारों को पीएम आवास योजना के पक्के घर मिल चुके हैं आज भी यहाँ यूपी के साड़े चार लाख गरीब परिवारों को पक्के घर सुप्रुत किये गए हैं सावन के महने में महादेव की एक कितनी बड़ी कुरुपा हुई है साथियों जिन गरीबों को ये घर मिले हैं उनके एक बहुत बड़ी चिंता खत्म हो जाती है सुरक्षा की भावना उनके बीतर आ जाती है जिने ये घर मिलता है उनमें एक नया स्वाभिमान जगता है नई उर्जा आती है जब ऐसे घर में कोई बच्चा पलता है बढ़ता है तो उसके आकांच्छाए भी अलग होती है और आपको एक बात मैं बार बार याद दिलाता हूँ पी एम आवास योजना के ये ये जादातर घर महिलाओं के नाम पर मिल रहे है आज इन घरों की कीमत कई कई लाख उर्पिय हो गई है करोडों बहने तो ऐसी है जिनके नाम पर पहली बार कोई पॉपर्टी रेजिस्टर हुई है इससे गरीब परिवारों की बहनों को जो आर्थिक सुरक्षा की गारंटी मिली है ये वो ही जानती है साथियों आईश्मान भारती होजना भी सिर्फ पांच लाग रुपिये के मुप्त इलाज तक सिमित नहीं है इसका प्रभाव कई पीडियों तक पढ़ रहता है जब गरीब परिवार में कोई गंबूईर रुप से बिमार पढ़ता है तो किसी की पढ़ाई छुट जाती है किसी को छोटी उम्र में काम करने के लिए जाना पढ़ता है पत्नी को भी रोजी रोटी के लिए निकलना पढ़ता है एक गंबीर बिमारी आई कि कई कई साल तक माबाप बच्चे बड़े हो जाएं लेकिन शादी नहीं कर पाते हैं क्योंकि आर्थिक स्थिती बिमारी में कस्ता हाल हो जाती हैं और गरीब पे सामने दो ही विकल्ब होते हैं या तो वो अपनों को अपनी आखों के सामने जिन्दगी के लिए संगस करते देखे या घर खेत बेच दे किसी से हिलाज के लिए कर्ज ले जब प्रॉपर्टी बिक्ती है कर्ज का बोज बढ़ता है तो आने वाली कई कई पीडियां प्रभावित हो जाती है आउश्मान भारतियोजना आज गरीब को इसी संकट से बचा रही है इसलिए मैं मिशन मोर पर लाभारतियों तक आउश्मान कार्ड पहुंचाने के लिए इतना अधिक प्रयास कर रहा आज पी अहां से एक करोर साथ लाख लाभारतियों को आईश्मान भारत का कार्ड बंटना शुरू हुआ है भाई और बैनों देश के संसाधनों पर बंचितों का गरीबों का सबसे बड़ा हक होता है पहले बैंक तक पहुँच भी सिर्फ अमीर लोगों की होती थी गरीबों के लिए तो ये माना जाता था कि पैसा ही नहीं है तो बैंक खाते का क्या करेंगे कुछ लोग सोचते थे कि गारंटी देने के लिए कोई नहीं है तो बैंक लोन कैसे मिल पाएगा बीते नौ वर्सों में इस सोच को भी भाजपा सरकार ने बदल दिया हमने बैंकों के दरवाजे सब के लिए खोल दिये हमने करीब करीब पचास करोड जनदन बैंक खाते खोले मुद्रा योजना के तहट पचास हजार चे लेकर दस लाख उर्पिय तक के रण बिना गारंटी दिये यहां यूपी में भी करोडों लाभार्थियों ने मुद्रा योजना का लाब उठाकर अपना काम शुरू किया इसमें सबसे हधिक लाभ गरीग दलीग पिछडे आदिवासी अल्प संध्यक परिवारों से जुड़े साथियों और महला उद्योम्यों को हुआ यही तो सामाजी गन्या है जिसकी गारंटी बाजपा सरकार दे रही है साथियों हमारे रेडी ठेले पट्री पुटपात पर छोटा मोटा व्यवसाय करने वाले साथि भी अधिकतर बंची समाज से ही आते हैं लेकिन पहले की सरकारों ने इन साथियों को भी सिवाय अपमान और प्रतार ना के कुछ नहीं दिया रेडी ठेले पट्री पुटपात पर दुकान चलाने वालों को दुद्कार देता है गाली देकर चला जाता है लेकिन गरीब मा का बेटा मोधी इनका अपमान बरदास नहीं कर सकता इसलिए मैंने रेडी ठेले पट्री पुटपात पर दुकान करने वाले के लिए पियम स्वनी दी योधना बनाई है हमने पियम स्वनी दी योधना के तहरत इनको भी सम्मान दिया है और बैंकों को इन्हें मदद देने को कहा है जो पैसे पट्री वाले दुकानदारों को बैंक दे रहे हैं उसकी गारंटी भी सरकार खुद ले रही है पियम स्वनी दी योधना के तहरत अभी तख 35 लाग से अधिक साथियों को मदद श्विकृत की गई है यहां बनारस में भी आज सबालाग से जादा लाभार्तियों को स्वनी दी योधना के तहर लोन दिये गए इस लोन से वो अपना काम आगे बढ़ाएंगे अपनी दुकान का विस्तार करेंगे अब कोई उन्हें गाली नहीं दे पाएगा उन्हें नीचा नहीं दिखा पाएगा गरीब को स्वाबी मान ये मोदी की गारंटी है साथियों जिस लोगों ने देश पर दसकों तक राज किया उनके शासल के मूल में ही बेहिमानी रही और जब ऐसा होता है तो चाहे कितना भी दनी किट्टा हो तो कम ही पड़ता है 2014 से पहले ब्रस्टाचारी और परिवारबादियों की सरकारों के दोरान ऐसा ही कारोबार चलता था बज़ेड की जब भी भास आती से तो घाटे का नुक्षान का ही बहाना होता था आज गरीब का ल्यार हो या फिर इंफ्रस्टाचर बज़ेड की कोई कमी नहीं है वही कर देता है वही सिस्टिम है लेकिन सरकार बदली है नियत बदली है तो परणाम भी बदले दिख रहे है पहले करत्वन और काला बज़ारी खबरों से खबार बड़े रहते थे अम लए प्रोजेश के सिलान्यास और लोकारपन की खबरे अखबारों में च्छाही रहते बीते नव वर्षों में आये परिवर्तन का सबसे बड़ा उधाराण भारतिय रेल है इस्टन डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर एने माल गाडियों के लिए विशेश पट्रियों की हो जड़ा 2006 में शुरू हुई थी लेकिन 2014 तर एक किलोमेटर ट्रेक भी नहीं पीच पाया था एक किलोमेटर भी नहीं पिछले नव वर्षों में इसका एक बहुत बड़ा हिस्चा पुरा हो चुका है इस पर माल गाडिया चलना शुरू कर चुकी आज भी दिल नयाल उपाज जाए जंग्शन से न्यू सोन नगर खन का लोकारपन किया गया है इसे माल गाडियों की स्पीर तो बड़ेगी पुर्वान चल में पुरी भार्वत में रोजगार क्या नेक नहीं अवसर बनेंगी साथियों जम नियत साफ होती है तो कैसे काम होता है इसका एक और उदाहन मैं देता हूँ डेश पे तेज रफ्टा ट्रेने चले देश हमेशा यह चाहता था इसके लिए पहली बार देश में करीब करीब पचास साल पहले राज़दानी एक्सप्रेस की शुरुवात हुई राज़दानी एक्सप्रेस चलाई गई लेकिन इतने साल में भी यह राज़दानी एक्सप्रेस सिरफ 16 रूटों में ही चल पाई है पता चालोगे सिरफ 16 रूट इसी तरह 30-35 साल पहले सताब्दी एक्सप्रेस भी चल पड़ी लेकिन सताब्दी ट्रेन भी 30-35 साल में अब तक 19 रूटों पर ही सेवा दे रही है इन ट्रेनों से अलग एक बंदे भारत एक्ष्प्रेस है और बनारस के पास तो देश की पहली बंदे भारत का खिताब है चार साल में ये ट्रेन 25 रूट पर चलनी शुरू हो चुकी आज भी गोरकपुर से दो नई बंदे भारत एक्ष्प्रेस को हरी जंडी दिखाए गई है एक ट्रेन गोरकपुर से लखनों के लिए चली है और दूसरी एमदाबाद से जोधपुर रूट पर चली है देश के मद्यमबर्ग में ये बंदे भारत इतनी सुपर हिट हो गई है कि कोने कोने से इसके लिए डिमांड आ रही है वो दिन दूर नहीं जब बंदे भारत देश के कोने कोने को कनेक्ट करेए भाई और बेनों बीते नव वर्षों में कासी की कनेक्टिविटी को भी बैतर करने के लिए अभुद्पुर्व काम हुआ है यहां जो विकास कारिये हो रहे हैं वो रोजगार के अन्यकों नए आउसर भी बना रहे हैं अब जैसे पिछले वर्ष कासी में साथ करोड़ चे ज्यादा परियटक और सद्धालू आये थे सर्फ एक साल में कासी आने वाले परियटकों की संख्या में बारा गुना बड़ोतरी हुई बारा गुना परियटक बड़े हैं तो इसका सीधा लाप यहां के रिक्षा वाले को हुआ है दुकानदारों को हुआ है धाबा होटल चलाने वाले साथियों को हुआ है बनारसी साड़ी का काम करने वाले हो, या फिर बनारसी पान वाले मेरे भाई, सभी को इस से बहुत फाइदा बोरा है पर यह टक बने का बहुत बड़ा लाप हमारे नाव चलाने वाले साथ्यों को हुआ है शाम को जो गंगा आर्थी होती है उस समय नावों पर कितनी भीड होती है ये देख मैं भी हैरत में पढ़ जाता हूँ आप लोग ऐसे ही बनारस को संभाले रहिए साथियों बाबा के असिर्वात से वारा नसी के तेज बगास की आत्रा चलती रहेगी और मैं एक बार कासी वास्चियों का और भी धनिवास करना चाहता हूँ पिछले दिनों कासी में नगर रिगम के चुनाव हुए थे आप समने विकास की यात्रा को समर्थन किया विकास में विश्वास करने वालों को जिता करके बेच दिया और कासी में एक अच्छा गवस्था खड़ी करने के जिसा में आप लोगों ने जो सहीयोग दिया तो कासी के साउसत के नाते आप सब के इस सहीयोग के लिए मैं आज जब आपके बीच आया हूँ तो रुदय से आपका अभार भी व्यक्षा करता हूँ एक बार फिर आप सभी को विकास कारियों की बहुत बहुत बदाई और पवित्र सावन मास्क अवसर पर आप सब को अनेक अनेक शुका मुनाए हरहर महादेव हरहर महादेव के उद्ग्यूश के साथ प्रदानमंत्री नरेंद मोदी ने अपने संबोधन को पूरा किया उन्हें का कि भारत की समरिद संस्कृति और विरासत को संग्रक्षित कर रही है मोधी सरकार तो काशी के दो दिन के दौरे पर प्रधान मंत्री है और यहां विपक्ष पर भी